हेलो एवरीवन, आज हम लोग बायो मंथन के सीरीज में नेक्स्ट जो एक टॉपिक है cell the unit of life, इसके बारे में कुछ शॉर्ट जो टॉपिक है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इसमें जैसे इसमें हम लोग CELL DIVISION को एक मतलब important examination point of view से इम्पोर्टेंट मान के आगे चलेंगे और हर ईयर इससे क्वेश्चन आ ही जाता है। CELL DIVISION में ही हम लोग आगे बात करेंगे इसमें Meosis का टर्म हमारा क्या है, Meosis. डन। ये Meosis जो है, जैसे हमारे पास जो टू एन एक टू एन एक सेल स्ट्रक्चर जो आया गया, जाइगोट गैमेट या इसको बोलेंगे टू एन, वो हमारा रहेगा। इसमें क्या होगा, फोर्टी सिक्स नंबर ऑफ क्रोमोसोम और डीएनए कितना होगा, टू सी डीएनए। ये हमारा डीएनए का नंबर हो गया टू सी और ये हमारा क्रोमोसोम नंबर। डन। तो हमारा ये जो टू एन जो है इसको हम लोग आगे फर्दर क्या करेंगे, डिवाइड कैसे होगा CELL DIVISION में, एन में डिवाइड होगा, हैप्लॉइड सेल में डिवाइड हो जाएगा। ये हमारा डिप्लॉयड था वो क्या होगा, डिप्लॉयड से क्या होगा, हैप्लॉइड में आएगा स्ट्रक्चर। यही जो इसके बीच का जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस टू एन से एन में जो स्ट्रक्चर जा रहा है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, Meosis फर्स्ट, Meosis फर्स्ट, या इसको बोल सकते हैं हम हम लोग और बोलचाल की भाषा में, और जो एग्जामिनर पूछता है हर year, reductional division, reductional division, या इसको क्या बोलेंगे और हेट्रोफिटिक, हेट्रोफाइटिक डिवीजन। डन। क्योंकि इसमें जो जैसे कि हमारा एक यहाँ पे लेंगे, सपोज माने यहाँ पे फोर्टी सिक्स क्रोमोजोम है और टू सी डीएनए का नंबर है, तो यहाँ पे कैसे डिवीजन होगा, डिवीजन होगा क्रोमोजोम का ट्वेंटी थ्री और जो इसका जो डीएनए का जो है वो डिवीजन सेम नहीं होगा यहाँ पे। डन। तो इसको डिवाइड करने के लिए फर्दर हम लोग इसको डिवाइड करेंगे हैप्लॉयड को फर्दर एन में और एन में, फिर हैप्लॉयड में डिवीजन होगा किसके लिए, ये जो हमारा जो ये डीएनए जो था टू सी, ये दोनों में सेम था, इसलिए अब पहले तो क्रोमोसोम डिवाइड होगा, ये क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो गया, तो इसको हम लोग क्या बोल दिए, रिडक्शनल डिवीजन बोल दिया, हेट्रोफिटिक डिवीजन। क्यों? क्योंकि इसमें सिर्फ क्रोमोसोम डिवाइड हुआ, डीएनए तो डिवाइड नहीं हुआ। तो डीएनए को फर्दर डिवाइड करने के लिए हम लोग ये प्रोसेस आगे बढ़ाएं। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसको भी ऐसे ले लेते हैं, हैप्लॉयड में ही कन्वर्ट करेंगे, इस बार सब हाफ हो जाएगा।
यानी ये चारों जो है एन, इसका वैल्यू कितना होगा, चारों वैल्यू होगा ट्वेंटी थ्री बाई सी। यहाँ पे जो डीएनए का नंबर है, डीएनए नंबर वो भी हो जाएगा हाफ हो गया, ठीक है। तो हमारा ये जो प्रोसेस है, ये एन से जो जैसे कि सारा डिवीजन जो हो गया, ये प्रोसेस हमारा Meiosis सेकंड कहलाएगा, Meiosis सेकंड। तो हम लोग क्या बोलेंगे Meiosis सेकंड को, इक्वेशनल, क्योंकि ये सब बराबर बराबर हो गया इसमें, क्योंकि डीए क्रोमोसोम भी डिवाइड हो गया हाफ और डीएनए नंबर भी हाफ डिवाइड हो गया, तो हमारा क्या हो गया, इसका टर्म देंगे equational division, equational division done. या फिर इसको बोलेंगे होमोफिटिक, होमोफिटिक डिवीजन। ये हमारा CELL DIVISION का Meiosis हम लोग टर्म इसमें देखें। Meiosis में क्या, meiosis first and meiosis second. तो हमारा क्या क्या रहा, ये हमारा क्या, ये diploid cell, diploid cell, diploid cell हम लोग लिए थे। यहाँ से क्या बना, हैप्लॉयड, यानी कि हाफ हो गया, हैप्लॉयड बना। यहाँ पे भी, यहाँ पे सारा कुछ होगा। यहाँ पे जो Meiosis फर्स्ट का जो इम्पोर्टेंट क्या है, जैसे आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में, Meiosis फर्स्ट दिया जाएगा, उसका नाम पूछेगा कि रिडक्शनल डिवीजन किसे बोलेंगे, Meiosis फर्स्ट या Meiosis सेकंड को, या फिर इक्वेशनल डिवीजन किसको हम लोग टर्म देंगे, Meiosis सेकंड या Meiosis फर्स्ट को। या फिर आपसे पूछ लिया जाएगा Meiosis फर्स्ट में नंबर ऑफ क्रोमोजोम कितने होंगे, या फिर डीएनए का नंबर चेंज होगा या नहीं, Meiosis सेकंड में क्या होगा, ये सब हम लोग को इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट। डन। नेक्स्ट हम लोग इसमें डिटेल में और बात करेंगे Meiosis का ही। Meiosis में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या, पूरा डिटेल ले रहे हैं Meiosis फर्स्ट को, Meiosis फर्स्ट डन। इसमें हमारा जो है जी वन आएगा, एस फेज आएगा, जी टू आएगा, यहाँ से शुरू होगा, चलेगा आगे जा प्रोफेज, प्रोफेज फर्स्ट, ये आगे बढ़ेगा, मेटाफेज, फेज फर्स्ट, क्योंकि ये Meiosis फर्स्ट है तो इसमें सब फर्स्ट लगाना इम्पोर्टेंट है। एनाफेज फर्स्ट एंड लास्ट होगा टीलोफेज।
फर्स्ट। तो इसमें हमारा सबसे इम्पोर्टेंट क्या होगा, प्रोफेज एक तो इम्पोर्टेंट होगा, इसमें स्टार मार्क कर देते हैं, डन। और हमारा एनाफेज, ये दो ही फेज जो है इम्पोर्टेंट होगा। ये जो हमारा शुरू कहाँ से होगा, डिप्लॉयड सेल यानी टू एन स्ट्रक्चर होगा, फोर्टी सिक्स इसमें क्रोमोसोम होंगे, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम, और डीएनए का कितना होगा वैल्यू, डीएनए टू सी। ये हमारा G one to G two जाएगा, उसको क्या बोलेंगे, इंटरफेज। ये टर्म आ सकता है आपके पास, तो ध्यान में रखिए, इंटरफेज। तो हम लोग इसमें इम्पोर्टेंट क्या बोलने वाले हैं, प्रोफेज फर्स्ट को और एनाफेज फर्स्ट को, एनाफेज फर्स्ट। इसमें हमारा क्या आएगा प्रोफेज में, हम्म, आगे इसमें क्या आएगा, लेप्टोटीन। टर्म बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, सेम यही ऑर्डर में आएगा प्रोफेज के अंदर जो भी प्रोसेस होगा वो। उसके बाद जाइगोटीन, क्या जाइगोटीन, जाइगोटीन। नेक्स्ट आएगा क्या, पेकाइटीन, पेकाइटीन। फिर आएगा क्या, डिप्लोटीन, डिप्लोटीन। नेक्स्ट आएगा क्या, डायकाइनेसिस, डायकाइनेसिस। तो हमारा कहाँ से शुरू होगा, जी वन से शुरू होगा, ये इंटर करेगा कहाँ, जी वन से एस में आएगा। यहाँ पे क्या होगा, क्रोमोसोम का जो नंबर है वो डबल हो जाएगा, टू सी से हो ये डीएनए का जो नंबर है सारा चीज़ यहाँ पे डबल हो जाएगा, ठीक है। वो जो जैसे कि अगर टू सी है तो यहाँ पे फोर सी हो गया। एस फेज में जो हमारा जो भी नंबर है क्रोमोसोम का वो डबल हो जाता है। तो यहाँ पे एस आएगा, जी टू आएगा, और प्रोफेज में जो सब पार्ट है जैसे लिप्टोटीन इंटर करेगा, जाइगोटीन फिर उसके बाद आएगा, जाइगोटीन के बाद पेकाइटिन, पेकाइटिन के बाद डिप्लोटीन, डिप्लोटीन के बाद डायकिनेसिस। ये सेम ऑर्डर आपको पूछ सकता है एग्जाम में, प्रोफेज में कौन सा ऑर्डर फॉलो होता है। उसके बाद डायकाइनेसिस से डायरेक्ट आएगा यहाँ पे क्या, मेटाफेज में हम लोग इंटर करेंगे, मेटाफेज वन में, मेटाफेज से एनाफेज, एनाफेज से टीलोफेज। तो ये हमारा एक जो सब ऑर्डर था इसके अंदर वो हम लोग देखें। तो एक और इसमें टर्म है, जैसे कि लिप्टोटीन और जाइगोटीन को कंबाइन करके जो बनेगा तो हम लोग क्या टर्म देंगे, ये टर्म आएगा। यहाँ पे क्या होगा, लिप्टोटीन और जाइगोटीन में जो प्रोसेस आएगा वो pairing of, pairing of, pairing of chromosome, chromo, chromosome का पेयरिंग होगा लेप्टोटीन और जाइगोटीन में, यानी कि क्रोमोसोम जो है वह पेयर में आ जाएंगे। और पेकाइटिन में क्या होगा, पेकाइटिन क्रॉसिंग ओवर होगा, इसमें क्रॉसिंग ओवर, ये हमारा इंपॉर्टेंट है पेकाइटिन, ये सब इंपॉर्टेंट, लेप्टोटीन जाइगोटीन, ये आपको ऑर्डर सेम है एडिजिटी आपको क्वेश्चन में आ जाएगा। और थर्ड जो है डिप्लोटीन और डायकाइनेसिस में क्या होगा, ये separation of chromosome, separe separation of chromosome, done. तो क्रॉसिंग ओवर कैसे हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या क्रॉसिंग ओवर कैसे होगा। जैसे कि ये हमारा सिस्टर क्रोमोसोम है, ये सिस्टर क्रोमोसोम हो गया, सिस्टर क्रोमेटिड इसको बोलेंगे, ये डिफरेंट है। यहाँ का जो पार्ट है वो कट के ये वाला पार्ट, ये सपोज ये पार्ट है और एक अलग डिफरेंट पार्ट ले लेते हैं, ये पार्ट, ये पार्ट यहाँ से कट के यहाँ पे चला जाएगा और रेड वाला चला आएगा कहाँ पे, यहाँ पे। तो ये हमारा क्या हो गया, क्रॉसिंग ओवर, ये सिस्टर क्रोमेटिड इसको बोलेंगे, डन। ये सिस्टर हो गया और यानी कि ये भी सिस्टर होगा दोनों। और ये जो डिफरेंट है जैसे कि ये क्रोमोसोम, ये वाला और ये, ये दोनों को क्या टर्म देंगे, नॉन सिस्टर, यानी कि दोनों नॉन सिस्टर क्रोमेटिड, यानी कि सेम लोकेशन पे नहीं है क्रोमेटिड, ये टर्म्स है। लेकिन इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, प्रोफेज में आपको ये सेम ऑर्डर याद करना है, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. इस लिप्टोटीन और जाइगोटीन में क्या होगा, पेयरिंग ऑफ क्रोमोसोम होगा। पेकाइटिन में क्या होगा, क्रॉसिंग ओवर होगा। डिप्लोटीन एंड डायकाइनेसिस में क्या होगा, सेपरेशन ऑफ क्रोमोसोम होगा। और हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे क्या, एनाफेज का जो फर्स्ट है उसका इम्पोर्टेंट देख लेते हैं कि क्या उसमें इम्पोर्टेंस है।
एनाफेज फर्स्ट का इम्पोर्टेंस देख लेते हैं। सिंपल इसमें क्या देखना है आपको, एनाफेज फर्स्ट में क्या होगा, no division of centromere, centromere का no division, division of, no division of centro, ये हमारा सेंट्रोमियर है, इसका डिवीजन यहाँ पे नहीं होगा, एनाफेज फर्स्ट में नहीं होगा। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे क्या इसी में, Meosis सेकेंड की। सेकेंड टर्म क्या हमारे पास है, Meosis सेकेंड, Meosis सेकेंड इसमें क्या है, सेम वही प्रोसेस जी वन, और यहाँ पे क्या है, एनाफेज के बाद क्या प्रोसेस आएगा, टीलोफेज। टीलोफेज फर्स्ट जो है, ये टीलोफेज फर्स्ट में क्या आएगा, 23 क्रोमोसोम नंबर होगा और टू सी डीएनए नंबर, यही होगा क्या यहाँ पे एन हैप्लॉइड हैप्लॉइड स्ट्रक्चर, और सेम यही जो है वो कहाँ इंटर कर जाएगा, Meosis सेकेंड में इंटर कर जाएगा, टीलोफेज फर्स्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जी वन होगा, एस वन, यहाँ पे डिवी, यहाँ पे डबल हो जाएगा सब कुछ, डीएनए क्रोमोसोम जो भी है वो डबल हो जाएगा, और यहाँ पे होगा। नेक्स्ट आएगा, इसको हम लोग शॉर्ट में प्रोफेज को पी लिख रहे हैं, प्रोफेज सेकेंड, फिर क्या आएगा, मेटाफेज को एम दे रहे हैं यहाँ पे, डिनोट कर रहे हैं मेटाफेज सेकेंड, और एनाफेज सेकेंड। फिर नेक्स्ट क्या होगा, टीलोफेज सेकेंड। तो हमारा फिर से इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्या रहेगा, सेकेंड जो Meosis है उसमें एनाफेज का इम्पोर्टेंस रहेगा। और यहाँ पे कैसे आएगा ये जो बताएं, टीलोफेज यानी कि 23 क्रोमोसोम नंबर और टू सी डीएनए, ये हमारा टीलो से आ गया, टीलोफेज से आ गया यहाँ पे जी वन। और इसका जो प्रोसेस है वो क्या है, इंटरकाइनेसिस, इंटरकाइनेसिस यानी कि G one to G, G one to G two जो होगा वो इंटरकाइनेसिस के नाम से टर्म देंगे। यहाँ पे एनाफेज सेकंड में क्या होगा, एनाफेज सेकंड में सेंट्रोमियर जो है वो सेंट्रोमियर डिवाइड, डन। यहाँ पे सेंट्रोमियर कैसे डिवाइड होगा इसको हम लोग पहले देख लेते हैं। हमारा पोल हो गया, और क्रोमोसोम ले लेते हैं हम लोग।
क्रोमोसोम अटैच है ठीक है। हमारा जो ये बीच का जो पार्ट था वो सेंट्रोमियर था, ये यहाँ पे जो अटैचमेंट है वो नहीं होगा, ये डिवाइड हो गया, दोनों पोल पे चला गया, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री बाई सी होगा, ये ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम और सी डी एन ए हो जाएगा। सेंट्रोमियर डिवाइड हो गया, सेंट्रो सिस्टर क्रोमेटिड भी डिवाइड हो गया। और यहीं पे जो हम लोग एनाफेज फर्स्ट का जो था इसको देखेंगे, एनाफेज फर्स्ट में क्या हम लोग बोले, no division of centromere, done. Anaphase first ये जो हम लोग देखें यहाँ पे एनाफेज फर्स्ट में कैसे इसका हम लोग डायग्राम देख लेते हैं। सारा पोल हो गया, ठीक है, डन। ये जो अटैचमेंट है सेंट्रोमियर टू सेंट्रोमियर से ये यहाँ पे रहेगा और ये अभी अटैचमेंट ख़त्म नहीं होगा एनाफेज फर्स्ट में, ठीक है। तो हमारा Meiosis फर्स्ट में प्रोफेज फर्स्ट को हम लोग देखेंगे और प्रोफेज में क्या हम लोग बात किए, लिप्टोटीन जाइगोटीन का जो ऑर्डर है ये एज इट इज आपको एग्जामिनेशन में आ जाता है। क्या उसको टर्म देंगे, लिप्टोटीन जाइगोटीन कंबाइन करके क्या यहाँ पे पेयरिंग ऑफ क्रोमोसोम होगा, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि टर्म दे लेंगे इसमें क्या पेकाइटिन का एक और भी ऐसे ही फन फैक्ट जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बोले, इसमें टेट्राड जो है जैसे कि क्रोमोसोम ऐसे जो चार स्ट्रक्चर में डिवीजन जो देखते हैं तो पेकाइटिन में हम लोग को देखने को मिलेगा। डन, टेट्राड विजुअल होगा फर्स्ट टाइम पे पेकाइटिन में। और डिप्लोटीन में क्या इंपॉर्टेंस इसका एक और भी एक कैरेक्टर देख लेंगे, dissolution of synaptonemal complex. Synaptonemal complex इसको बोलेंगे जो दो क्रोमोसोम के बीच में जो प्रोटीनियस स्ट्रक्चर होता है उसको हम लोग साइनोप्टेनिमल कॉम्प्लेक्स बोलेंगे। तो वो किसमें हम लोग को दिखेगा, डिप्लोटीन में साइनोप्टेनिमल कॉम्प्लेक्स का डिसोल्यूशन होगा। तो जो भी है वो यही है। और फिर यह एक सेप स्ट्रक्चर जो है वो किसमें दिखेगा, डिप्लोटीन में हमको दिखेगा। तो हमारे ये सेल का जो cell the unit of life जो है इसमें का बहुत ही क्रिस्प और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो हम लोग ने आज डिस्कस किया, और ये इम्पॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, पर ईयर इससे क्वेश्चन आता है। इसमें Meiosis सेकंड में हम लोग एनाफेज सेकंड को देखेंगे, यहाँ पे सेंट्रोमियर जो है वो डिवाइड हो गया, ये अटैच नहीं है आपस में, डिवाइड हो गया।
डन, अलग अलग हो गया यहाँ पे। तो यही था आज का हमारा ये वीडियो लेक्चर बायोमंथन के सीरीज में। इसी तरह आप सपोर्ट करते रहें और नेक्स्ट वीडियो लेक्चर लेके आएंगे, बहुत ही इम्पोर्टेंट जो भी होगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। Thanks for watching.